Welcome to all of you, आप सभी लोग का स्वागत है। आज हम लोग एक नया सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें हम लोग क्वेश्चंस का डिस्कशन करा करेंगे। ये क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव भी रह सकते हैं, ये क्वेश्चन सब्जेक्टिव भी रहा करेंगे, ठीक है। तो ये दो लेवल में एक्चुअली हम लोग इसको जो है रखा करेंगे। एक लेवल वन जो कि एक तरह से देखिए तो फंडामेंटल लेवल रहा करेगा, जिसमें डायरेक्ट क्वेश्चंस रहा करेंगे, जो टॉपिक आपका डिस्कस होता रहेगा उससे डायरेक्ट क्वेश्चंस रहा करेंगे। यदि आप उस सब्जेक्ट को, उस टॉपिक को, उस चैप्टर को आप अच्छी तरह से पढ़े हुए हैं तो प्रायः आपका ये रिवीजन भी हो जाएगा, या आप पढ़ चुके हैं सपोज कर लीजिए और आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप इस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये क्वेश्चंस आपको हर जगह काम में देंगे, ग्रेजुएशन में भी आपको काम में देंगे, साथ में जो है कॉम्पिटिशन्स वगैरह जो आप देते हैं ग्रेजुएशन लेवल पे, जैसे आई I T jam हो गए, जेस्ट हो गए, और भी टीफर एग्जाम हो गए, और भी कई सारे जो एग्जाम रहा करते हैं उसके कॉम्पिटिशन में आपको ये डायरेक्ट काम में देगा, ठीक है। तो हम लोग ये सीरीज को रखेंगे और इसमें अच्छी तरह से टॉपिक वाइज रखे हुए रहेंगे। जैसे मान लीजिए ये टॉपिक जो चल रहा है हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स या थर्मल फिजिक्स, जो कि ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में आपका ये सब्जेक्ट रहा करता है, ठीक है। तो उसमें हम लोग चैप्टर वाइज जैसे आइडियल गैस इक्वेशन लेके चलेंगे, आगे हम लोग थर्मोडायनेमिक्स, थर्मोडायनेमिक्स में भी बेसिक लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स ध्यान में होगा, मैक्सवेल्स लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स जिसमें आप काफी ज्यादा एक तरह से डिस्कशन एक तरह से रहता है और नया डिस्कशन रहता है ग्रेजुएशन में आपको जो, ठीक है। उसके बाद फिर आपका थर्मल रेडिएशन वाला पार्ट आपका रहा करता है। उसके बाद आप जो है transport phenomenon of gas, kinetic theory of gas, कई सारे टॉपिक्स आपके जो है ग्रेजुएशन में रहते हैं फर्स्ट ईयर में हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स के नाम पे। तो हम चैप्टर वाइज एक्चुअली इसको लेकर चलेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपको टॉपिक को प्रैक्टिस करने में, रिविजन करने में भी काफी मदद मिलेगा एक्चुअली, ठीक है। और ये दो लेवल में रहेगा, एक डायरेक्ट फंडामेंटल लेवल रहा करेंगे और एक थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लेवल रहा करेगा जो कि कॉम्पिटिशन्स में ट्रिकी टाइप में या मल्टी कंसेप्चुअल या बोल सकते हैं उसमें थोड़े मैथमेटिकल डिफिकल्टी रह सकते हैं, कई सारे कॉन्सेप्ट मिक्स रह सकते हैं, ठीक है। तो वैसे क्वेश्चंस भी रहा करेंगे, तो हम आपको इंडिकेट कर देंगे कि वो किस लेवल का एक्चुअली है, ठीक है। तो अभी जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स का आइडियल गैस टॉपिक जो रहता है, चैप्टर रहता है, उसका हम लोग डिस्कशन करेंगे और ये लेवल वन कैटेगरी का एक्चुअली रहेगा, ठीक है। तो हम लोग आगे चलते हैं और एक एक करके डिस्कशन में इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो पहला जो क्वेश्चन है, the molecules of an ideal gas, ठीक है। आइडियल गैस, आइडियल गैस के बारे में आपको मालूम है कि आइडियल गैस आपको जो है, जैसे जो आपको काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस का जो है एजम्पशंस का पालन करा करता है उसको हम लोग आइडियल गैस बोलते हैं या परफेक्ट गैस भी बोला करते हैं। दूसरा जो रहता है रियल गैस, तो वास्तव में जो हम लोग गैस देखते रहते हैं या जो एक्सपेरिमेंट या जो हम लोग वातावरण में देखते हैं, तो ये सभी गैस रियल होते हैं, ठीक है, प्रैक्टिकल गैसेस होते हैं। लेकिन आइडियल गैस हम लोग कंसेप्चुअल रूप में जो हम लोग हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स में इसमें पढ़ते हैं, जिससे गैस के कई सारे प्रॉपर्टीज वगैरह को डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। तो आइडियल गैस जो कि आपको assumptions of kinetic theory of gas को फॉलो करता रहता है, ठीक है, जिसमें हम लोग पढ़ते हैं, पढ़े होंगे ना, ध्यान में होगा, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस में एजम्पशंस पढ़े होंगे, ठीक है, कि जो जितने भी आपको गैस रहा करते हैं वो मॉलिक्यूल से मिलकर के बने हुए रहते हैं, मॉलिक्यूल्स स्फेरिकल टाइप के रहा करते हैं, वो उसके जो पार्टिकल्स रहा करते हैं जो मॉलिक्यूलर फॉर्म में या एटॉमिक फॉर्म जो आप बोल सकते हैं वो रैंडम मोशन में रहा करते हो, किसी भी डायरेक्शन में मूव करते हुए रहते हैं। जैसे आप गैस को समझ सकते हैं, जैसे आप यहाँ पे कि वो आपको मॉलिक्यूल्स या एटम से मिलकर के बने हुए हैं और इसका किसी भी डायरेक्शन में मोशन हो सकता है, ठीक है।
ये आपस में इंटरैक्ट नहीं करते हैं, इस तरह का जानकारी जो है एजम्पशंस में लिए गए थे, जो कि एक तरह से प्रैक्टिकल गैसेज के लिए जो है इंटरेक्शन आपको अलाउड रहता है, जिसकी वजह से van der Waals gas correction real gas के केस में करने का जरूरत पड़ता है। जो आप पढ़ते हैं वंडरवाल गैस करेक्शन, इसी वजह से, क्योंकि हम लोग आइडियल गैस के केस में हम लोग मानते हैं कि आपस में इंटरेक्ट नहीं करता है वो, ठीक है। और जो इसके एनर्जी एक्चुअली वो काइनेटिक फॉर्म में रहा करता है। काइनेटिक फॉर्म में इन द सेंस कि ट्रांसलेशनल लीनियर मोशन रहा कर, रखा हुआ रहेगा, जैसे इधर उधर मूव करता रहेगा एक्स वाई जेड डायरेक्शन में, या रोटेशनल मोशन आपको रहा करेगा, ठीक है, रोटेशनल मोशन जो कि डायटोमिक, ट्राइटोमिक, पॉलीएटॉमिक गैसेस वगैरह में रहा करते हैं, ठीक है। उसके बाद वाइब्रेशनल मोशन रहेंगे जो कि हाई टेम्परेचर पे रहता है। तो इसी पे आधारित ये क्वेश्चन एक्चुअली, ठीक है। आइडियल गैस के पास, मॉलिक्यूल के पास जो है किस तरह का एनर्जी रहता है, तो सिर्फ काइनेटिक एनर्जी रहा करते हैं, क्योंकि उसके मॉलिक्यूल्स आपस में इंटरैक्ट नहीं करा करते, इसलिए पोटेंशियल एनर्जी के बारे में बात नहीं करते हैं आइडियल गैस के केस में। वही बोलता रियल गैस या प्रैक्टिकल गैसेज में तो पोटेंशियल एनर्जी रहा करते हैं, ठीक है। तो एजम्पशंस में हम लोग कंसीडर किए रहते हैं कि ये जो मॉलिक्यूल्स रहते हैं आइडियल गैस के या परफेक्ट गैस के, वो आपस में इंटरैक्ट नहीं करते हैं, इसलिए उसके पास किसी तरह का पोटेंशियल एनर्जी एक्चुअली नहीं रहा करेगा, ठीक है। तो जो ऑप्शन रहेंगे क्या रहेंगे इसका, ये काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, काइनेटिक पार्ट में रहा करेगा। और ये जो एनर्जी रहते हैं काइनेटिक फॉर्म में, तीन तरह से इसको एनर्जी को आप बोल सकते हैं, ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, प्लस और क्या, rotational kinetic energy, rotational form में रह सकता है, ठीक है, प्लस हायर टेम्परेचर दीजिएगा तो वाइब्रेशनल एनर्जी के फॉर्म में रहेगा, ठीक है। तो ये जो दोनों आपको केस रहा करता है, ये पॉलीएटॉमिक जैसे डायटोमिक गैस रहा, ट्राइटॉमिक गैस रहा, ठीक है, उस वाले केस में इसको हम लोग अप्लाई करा करते हैं। जो सिंगल मॉलिक्यूल्स वाले रहा करते हैं या सिंगल एटम्स वाले जो आपको रहा करते हैं, उसमें हम लोग क्या करते हैं, एक तरह से जो है ट्रांसलेशनल ही काइनेटिक एनर्जी रहता है। सिंगल मॉलिक्यूल्स तो नहीं आप बोल सकते हैं, सिंगल एटम वाला जो आपको रहा करता है, ठीक है। बाकी जो मान लीजिए डबल एटम्स वगैरह का मॉलिक्यूल्स जो रहा करते हैं या पॉलीएटॉमिक जो मॉलिक्यूल्स रहा करते हैं, उसमें हम लोग रोटेशनल और वाइब्रेशनल को भी कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो हम लोग डिस्कशन में जो है ऐसा ये जरूर ध्यान में रखेंगे कि हम लोग कुछ टॉपिक को इसके आगे पीछे भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ताकि ये सिर्फ आंसर क्वेश्चंस नहीं रह जाए, ठीक है, कि सिर्फ आंसर देकर के टिक नहीं मार दे, आपके इसके आगे पीछे एक तरह से डिस्कशन रहेगा जिससे आपको अच्छा से रिवीजन हो पाए या टॉपिक के बारे में अच्छा से एक क्लैरिटी एक्चुअली मिल पाए, ठीक है, उस चैप्टर के बारे में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं, वैल्यू ऑफ बोल्ट्जमान कांस्टेंट। तो बोल्ट्जमान कांस्टेंट काफी पॉपुलर रहा करता है, जब भी आप थर्मोडायनेमिक्स से पढ़ते रहते हैं तो ये बोल्ट्जमान कांस्टेंट आता है, इसको हम लोग स्मॉल के से डिनोट करते हैं, हम कर्सिव में इस तरह से लिख दिया करते हैं इस तरह का, ठीक है, और ऐसे भी बुक में आपको डिनोट करते हैं, बल्कि मोस्ट ऑफ द बुक में तो इसी तरह का कर्सिव के से ही डिनोट रहते हैं बोल्ट्जमान कांस्टेंट। तो ये क्या होते हैं, इसका गैस कांस्टेंट के साथ रिलेशन रहता है, gas constant divided by Avogadro number रहा करता है। ये गैस कांस्टेंट रहता है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, ध्यान में होगा ही आपको जो है, इसको यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट बोलते हैं। इसका वैल्यू क्या हुआ करता है, इसका वैल्यू 8.31 जूल पर मोल पर केल्विन हुआ करता है, ठीक है।
क्लियर है। और ये इसका जो वैल्यू रहता है ये एवोगैड्रो नंबर है, ये एवोगैड्रो नंबर, ठीक है, इसका जो वैल्यू रहा करता है वो कितना रहा करता है, ठीक है, ध्यान में होगा ही आपको, एवोगैड्रो नंबर, इसका वैल्यू जो रहता है वो 6.023 into ten to the power 23, ये एक नंबर रहा करता है, ठीक है। ये अलग बात है कि आप केमिस्ट्री में ज्यादा सुनते हैं, ठीक है, तो आपके दिमाग में ऐसा फिक्स हो जाता है कि एटम मॉलिक्यूल्स में ही लगाए जाते हैं, ऐसा बात नहीं है। जैसे आप दर्जन बोलते हैं ना, तो 12 चीजों का कोई क्वांटिटी रहता है तो उसको एक दर्जन बोल देते हैं। तो वैसे ही जो इतना नंबर यदि कोई भी चीज रहेगा, चाहे एटम्स रहे, चाहे मॉलिक्यूल्स रहे, चाहे कोई पॉपुलेशन रहे, चाहे कोई ऑब्जेक्ट रहे, तो आप उसको बोलते हैं कि ये 1 मोल है, ठीक है। और 1 मोल जो होते हैं कितने बराबर होते हैं, 6.023 into ten to the power 23 के बराबर होते हैं, ठीक है। इसको ऐसा नहीं समझते कि फ्रैक्शन में एक्चुअली आप इसके ten to the power 3 इसमें से बाहर निकाल लीजिएगा, एक्चुअली मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो 6023 into ten to the power 20 के फॉर्म में जो है ये चला जाएगा एक्चुअली, ठीक है। तो खैर वो तो अलग मैटर है, लेकिन हम लोग बोल रहे थे कि बोल्ट्जमान कांस्टेंट, ठीक है। तो इसका वैल्यू तो आपको याद होगा ही, लेकिन फिर भी हम इसके बारे में डिस्कशन कर देने कि एक्चुअली क्या रहते हैं। तो आप इसको जब डिवाइड करिएगा 8.31 और बाई 6.023 into ten to the power 23, तो के का जो वैल्यू जो आ जाएगा वो 1.38 into ten to the power minus twenty three joule per kelvin actually आ जाएंगे, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, हमारा ऑप्शन जो है थर्ड हो जाएगा एक्चुअली, ठीक है, 1.38 into ten to the power minus twenty three. सही से देखिए तो इसका डिजिट थोड़ा ध्यान में रखिएगा, तो देखते हैं कि जो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट होता है 8.31, इसमें जो डिजिट है देख लीजिए, इसको उल्टा दिया पढ़ते हैं, ठीक है, तो थोड़ा पॉइंट को घसका करके तो 1.38 आप ऐसे, और ये जो 10 टू the power 23 जो एवोगैड्रो नंबर के साथ है ऊपर में जाएगा तो क्या हो जाएगा, 10 टू the power minus 23 हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे भी ध्यान रखते हैं, इसका वैल्यू 1.38 into ten to the power minus twenty three होता है और ये आर बाई एन ए होता है एक्चुअली, ठीक है, या आर बाई एन भी हम लोग उसको बोलते हैं एवोगैड्रो नंबर के, ठीक है। तो ये हम लोग का हो गया। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो आप अच्छा है कि कलम कॉपी भी आप निकाले रहिए ताकि आप जो है साथ साथ में जो है नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे आप देख लीजिए, लेकिन साथ में इसको नोट करते रहिएगा तो एक नोट्स भी आपका तैयार हो जाएगा, इस तरह का क्वेश्चंस का सेट टॉपिक वाइज आपका तैयार हो जाएगा और इसी बहाने आपका रिवीजन भी हो जाएगा, ठीक है। जब क्वेश्चंस वगैरह करते हैं तो आप फार्मूला वगैरह पे उसके टॉपिक वगैरह में ज्यादा कंसंट्रेट रहते हैं, ज्यादा एक्टिव मोड में एक्चुअली आप रहा करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन हम लोग का जो है हम लोग आ रहे हैं, तो ये बोल रहा है कि जो kinetic energy, sorry kinetic theory of gas के अकॉर्डिंग जो है, ठीक है, जो एजम्पशंस है काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस के अकॉर्डिंग, ठीक है, तो उसको एज्यूम करते हुए जो हम लोग एक डेरिवेशन करते हैं जिसमें प्रेशर और डेंसिटी और वेलोसिटी के बीच में रिलेशन आता है, तो वो फेमस रिलेशन जो रहता है वो P is equal to one by three rho C square हुआ करते हैं, ठीक है, जहां रो जो है डेंसिटी ऑफ द गैस है और सी जो है आपको आरएमएस वेलोसिटी हुआ करते हैं, ठीक है, जिसको रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी भी बोलते हैं। इसको हम लोग सी से भी डिनोट करते हैं थर्मोडायनेमिक्स में, वरना वी आर एम एस से भी इसको डिनोट कर सकते हैं, रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन कितना हो जाएंगे आपको जो है ये सेकंड वाला आपका ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, one by three rho C square. इसका डेरिवेशन भी रहता है इंपॉर्टेंट, ठीक है।
अब हम लोग जो है नेक्स्ट में चलते हैं एक्चुअली टेम्परेचर ऑफ गैस। अब ये देखिए ये वाला जो रहा करता है ना, इस पे जो हम आपको डिस्कशन करके दे रहे हैं, इस पे कई सारे क्वेश्चंस आपको अच्छे अच्छे कॉम्पिटिशन्स में भी मिल जाते हैं कि टेम्परेचर को डबल किया जा रहा है, कभी बोलेगा 9 टाइम्स कर दिया जा रहा है, कभी बोलेगा मास ऑफ द एटम्स को जो है इतना इंक्रीज कर दिया जा रहा है, डबल ट्रिपल, ऐसे करके क्वेश्चंस रहते हैं। तो आपको देखिए वी आर एम एस का जो फॉर्मूला एक्चुअली रहा करता है, आर एम एस वेलोसिटी, जिसको हम लोग सी से भी डिनोट करते हैं थर्मोडायनेमिक्स वाले में, ठीक है। बाकी ऐसा नहीं कंफ्यूज होता है कि स्पीड ऑफ लाइट को हम लोग इसको डिनोट किया, ऐसा नहीं है, ठीक है। ये हम लोग थर्मोडायनेमिक्स में हम लोग इस सी से जो है प्राय कैपिटल सी का प्रयोग करा करते हैं, इसका हम लोग जो है आर एम एस वेलोसिटी के लिए भी हम लोग इसको प्रयोग करते हैं, ठीक है। थर्मोडायनेमिक्स में स्पेसिफिक सिंबल होते हैं, वरना वी आर एम एस भी लिख सकते हैं, ठीक है। बाकी ऐसे हम लोग स्मॉल सी का प्रयोग जो करते हैं लाइट के स्पीड के लिए करते हैं, और कूलम वगैरह के लिए भी हम लोग कैपिटल सी का प्रयोग करते हैं, लेकिन थर्मोडायनेमिक्स में हम लोग सी का प्रयोग जो है रूट मीन स्क्वायर स्पीड के लिए भी करा करते हैं, जैसे इस वाले में कैसे किए थे एक्चुअली, ठीक है। तो स्टैंडर्ड नोटेशन, इसलिए ध्यान रखने के लिए हम आपको बता दे रहे हैं, वरना वी आर एम एस से तो पहचान हो ही जाता है। और इसका जो वैल्यू होता है actually under root three K T by क्या होता है, एम होता है, under root three K T by M, ठीक। तो ये जो आपको वैल्यू रहा करते तो इसमें आप देख सकते हैं कि जो वी आर एम एस हो गए वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो गए, directly proportional to square root of the temperature, ठीक है। तो square root of the temperature, अब जो है टेम्परेचर को डबल यदि कर दिया जा रहा है, डबल टेम्परेचर को कर दिया जा रहा है, तो जो वी आर एम एस हो जाएगा क्या हो जाएगा, वी आर एम एस वो रूट टू टाइम्स हो जाएगा एक्चुअली, ठीक है, रूट टू टाइम्स हो जाएंगे, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, बी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इस पे कई सारे क्वेश्चंस रहेगा, कभी बोलेगा 4 टाइम्स हो गया तो 4 टाइम्स हो गया तो ये रूट से बाहर निकलेगा 4 तो क्या बनेगा, 2 बन जाएगा, तो 2 टाइम्स हो जाएंगे, ठीक है। 9 टाइम्स रहेगा तो ये बाहर निकलेगा 3 बन जाएगा, इस तरह का। कभी कभी बोलेगा कि मास जो है एक्चुअली, ठीक है, उसको डबल कर दिया गया, ट्रिपल कर दिया गया, उसके बाद वी आर एम एस कितना होगा, टेम्परेचर को डबल ट्रिपल किया गया और मास को भी, तो आप इस फॉर्मूला के हिसाब से आप उसको हैंडल कर सकते हैं उस तरह का क्वेश्चंस को। और ये क्वेश्चन काफी पॉपुलर एक्चुअली रहता है, काफी ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है, ईजी बातें हैं लेकिन ये फिर भी जो है कई बार पूछे हुए रहते हैं, आप एग्जाम वगैरह में आप देखे होंगे पेपर वगैरह जो आप सॉल्व करते होंगे तो, ठीक है, इसलिए फॉर्मूला इसका ध्यान रहते हैं। बाकी आप रिलेशन ध्यान में रखे ही रहते हैं, V R M S directly proportional to square root of the temperature, ठीक है। थोड़ा हम स्पीड में नहीं चल रहे हैं, हम चाहते हैं कि वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं खींचे, एक्चुअली ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आपको कम समय में मिले, इसलिए जो है हम आपको तेजी से थोड़ा जानकारी देते जा रहे हैं, ठीक है। बाकी आप नोट कर सकते हैं, बाकी रिपीट करके भी देख सकते हैं। अब देखिए दूसरा जो क्वेश्चन आपका जो है, पांचवा क्वेश्चन जो आपका है, ठीक है, एवरेज वेलोसिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अ, जो है average velocity of the molecules in a gas in equilibrium क्या हुआ करते हैं। तो देखिए एवरेज वेलोसिटी, तो देखिए कोई भी आपका जो मॉलिक्यूल्स या एटम्स जो रहा करते हैं आइडियल गैस के केस में या परफेक्ट गैस के केस में, ठीक है, वो रैंडम मोशन में रहता है, उसका कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं रहता, कोई किधर मूव कर रहा है कोई किधर मूव कर रहा है, तो कोई भी रैंडम डायरेक्शन में वेक्टर एक्चुअली रहता है तो उसका एवरेज जो वैल्यू आया करता है वो जीरो आता है। तो यहाँ भी जो वी एवरेज होंगे, ठीक है, वी एवरेज, एवरेज वेलोसिटी जो हो जाएंगे, ठीक है, किसका, मॉलिक्यूल्स का ऑफ आइडियल गैस, ठीक है, वो आपको क्या होंगे, जीरो हुआ करेंगे। तो इसमें जो वैल्यू होंगे, इसमें आपको ऑप्शन तो ऊपर वाले में देख ही रहे हैं कि उसमें ऑप्शन टेम्परेचर पे है, एक और ऑप्शन नीचे होंगे, ठीक है, इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो यही हम लोग का जो ऑप्शन होगा, ठीक है, ये, ये ऑप्शन होगा, ठीक है, इक्वल टू जीरो, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, नोट भी कर रहे होंगे, चीजें अच्छा भी लग रहा होगा आपको जो है, ठीक है। साथ में आपके दिमाग में चैप्टर जो एक तरह से रिकैप हो रहा होगा, रिफ्रेश हो रहा होगा, क्वेश्चन करने से यही फायदा रहा करता है। साथ में आपका कंपटीशन वगैरह का भी तैयारी होता रहता है। और कुछ तो ग्रेजुएशन में भी जो है कुछ के यूनिवर्सिटी में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उनमें डायरेक्ट काम आ जाएगा एक्चुअली जो है, ठीक है। और कॉम्पिटिशन जिसमें ऑब्जेक्टिव भी रहा करते हैं अधिकतर, उसमें तो आपको काम आएगा ही आएगा, ठीक है। बस ये लेवल वन कैटेगरी का क्वेश्चन है, फंडामेंटल डायरेक्ट क्वेश्चन है, ठीक है। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि हम लोग का छठा नंबर क्वेश्चन है। The average energy of molecules of monoatomic gas, ये ध्यान रखते हैं, कभी-कभी आपको बोलेगा डायटोमिक, कभी ट्राइएटॉमिक, कभी पॉलीटॉमिक, ऐसे करके बोलेगा। तो अलग-अलग जो गैस होते हैं, ठीक है, जो पॉलीएटॉमिक में आएँगे, डायटोमिक, ट्राइएटॉमिक, तो उसमें जो है वैल्यू चेंज करते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम का, जिसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे एक्चुअली। तो ये जो एक्चुअली बोल रहा है कि the average energy of molecules of monoatomic gas, तो मोनोएटॉमिक गैस जो रहा करते हैं, जैसे आपका नोबेल गैस के जितने भी, जो नोबेल गैस जितने भी रहते हैं मोनोएटॉमिक फॉर्म में रहते हैं, जैसे हीलियम हो गए, नियॉन हो गए, जेनॉन हो गए, ये सभी जो है वो मोनोएटॉमिक फॉर्म में रहते हैं, ठीक है। इसका डबलिंग वगैरह नहीं हुआ करता है, ठीक है। तो ये मोनोएटॉमिक गैस रहा करता है। तो बोल रहा है कि मोनोएटॉमिक गैस का जो है पर्टिकुलर टेम्परेचर टी पे जो है उसके एवरेज एनर्जी कितना हुआ करेंगे। तो according to the Maxwell Boltzmann distribution law, आप जानते हैं एक्चुअली कि average energy associated with each molecules जो हुआ करते हैं क्या होता है, for each degree of freedom average energy E average जो रहा करेगा, ठीक है, फॉर ईच मॉलिक्यूल्स, हर एक मॉलिक्यूल्स के लिए, ठीक है, वो क्या रहा करते हैं for each degree of freedom one by two K T. तो धड़ से आप इसको देख करके इस पे टिक मत मार दीजिएगा, ये for each degree of freedom, ये ध्यान रखते हैं for each degree of freedom, each degree of freedom, degree of freedom. अब जो है तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम जो है मोनोएटॉमिक गैस का रहा करता है, मोनोएटॉमिक का जो है तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम रहा करता है मोनोएटॉमिक का, ठीक है। तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम जो कि एक्स डायरेक्शन में मोशन या वाई डायरेक्शन में, जैसे मॉलिक्यूल्स जो एक्चुअली रहा करते हैं वो either in X Y Z direction आपको मूव कर सकते हैं, तो इसके पास तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम रहते हैं, ठीक है। तीन डायरेक्शन में इसके पास जो है क्या हो सकते हैं, ट्रांसलेशनल मोशन हो सकते हैं, ठीक है। तो इसी को वो रिप्रेजेंट करता हुआ रहता है, ठीक है। तीन डायरेक्शन में ट्रांसलेशनल मोशन हो सकते हैं, तो वही तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम हुआ। तो एवरेज एनर्जी जो होंगे, ठीक है, ये तीनों डिग्री ऑफ फ्रीडम को कंसीडर करते हुए फॉर ईच मॉलिक्यूल कितने होंगे, ठीक है, कितने होंगे, तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो three by two K T actually हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा, three by two K T for monoatomic. वही आपका डायटोमिक देता तो उसमें जो डिग्री ऑफ फ्रीडम होते हैं नॉर्मल टेम्परेचर पे वो फाइव हुआ करते हैं, तो फाइव से आप उसको जो है मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ये मोनोएटॉमिक गैस के लिए एक्चुअली बोल रहा है, ठीक है। तो मोनोएटॉमिक गैस के लिए जो three by two K T actually होंगे, ठीक है।
अब हम लोग जो है आते हैं नेक्स्ट में जो है, ठीक है, इसमें थोड़ा डायटोमिक का जो है कॉन्सेप्ट इसमें इस्तेमाल किया हुआ है। संयोग से जो है इसमें दोनों क्वेश्चंस में आपको रखा हुआ है, देख सकते हैं कि सेवेंथ नंबर में भी डायटोमिक के बारे में कुछ बात कर रहा है और यहाँ भी डायटोमिक। तो हम लोग थोड़ा इसका क्लियर कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट ही ले ले रहे हैं एक्चुअली, ठीक है, क्लियर कॉन्सेप्ट ले ले रहे हैं ताकि हम लोग इन दोनों क्वेश्चंस को जो है समझ पाए। देखिए दोनों क्वेश्चन लगभग एक टाइप का है, कभी-कभी आदमी कंफ्यूजन में दोनों का आंसर सेम मार सकता है, लेकिन वो अलग-अलग है एक्चुअली, ठीक है। अभी आते हैं तो मालूम चलेगा, ठीक है, तो चलते हैं। देखिए अब खास बात, पहले तो आपको मालूम है कि जो गामा होते हैं वही सीपी बाई सीवी होते हैं, होते हैं कि नहीं होते हैं, ठीक है। इसको एडियाबैटिक कांस्टेंट भी बोलते हैं या स्पेसिफिक हीट गैस कांस्टेंट भी बोला करते हैं, ठीक है, इसको एडियाबैटिक कांस्टेंट भी बोला करते हैं या स्पेसिफिक हीट गैस कांस्टेंट भी बोला करते हैं, ठीक। अब जो है हम लोग के पास डिग्री ऑफ फ्रीडम एक्चुअली जो है, ठीक है, ये बोल ही रहा है कि डायटोमिक मॉलिक्यूल्स है और ट्रांसलेशनल, तो ट्रांसलेशनल वाला जो है इसके पास तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम रहा करते हैं, ट्रांसलेशनल वाला तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है। रोटेशनल जो हो सकते हैं डायटोमिक के लिए, ठीक है, डायटोमिक के लिए ये दो हो सकते हैं, ठीक है। जैसे डायटोमिक मॉलिक्यूल्स है, जैसे आप समझ लीजिए हाइड्रोजन मॉलिक्यूल हो गए, जैसे डायटोमिक के केस में आप बोल सकते हैं जैसे हाइड्रोजन हो गए H two, O two, N two, C L two, ठीक है, जो भी डायटोमिक सी ओ, ठीक है, ये सब डायटोमिक गैसेज एक्चुअली, ठीक है। तो बोला जा रहा है तो उसके पास ट्रांसलेशनल एनर्जी होंगे जो मॉलिक्यूल्स एक्चुअली रहा करेंगे, ठीक है, उसके पास जो है ट्रांसलेशनल एनर्जी रहा करेंगे, ठीक है। ये डायटोमिक आप इस तरह से पेयर करके रूप में इसको इमेजिन कर सकते हैं, ठीक है। तो जो डायटोमिक मॉलिक्यूल्स हैं उसके पास आपको जो है क्या रह सकते हैं, ट्रांसलेशनल मोशन हो सकते हैं, ट्रांसलेशनल मोशन। नेक्स्ट में जो रहा करेगा, ठीक है, वो रोटेशनल मोशन, तो एक्स डायरेक्शन में यदि है तो इसके पास वाई और जेड में रोटेशन हो सकता है। यदि वाई डायरेक्शन में रखा रहता तो एक्स और जेड में रोटेशन होता है, और यदि जेड डायरेक्शन में रखा रहता तो आपको एक्स और वाई डायरेक्शन में रोटेशन होता रहता, ठीक है। तो देखिए, तो कहने का मतलब है कि एक डायरेक्शन के अलोंग रखा हुआ है तो दो रोटेशनल इसके पास होंगे डिग्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है, तो तीन और दो पांच, और जो वाइब्रेशनल जो हो सकते हैं वो दो इसके पास रहा करते हैं, दो तरह से ये वाइब्रेट कर सकते हैं। तो टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम जो हो गए, टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम वो कितने हो गए, ठीक है, वो तीन रोटे, अ, ट्रांसलेशनल वाला प्लस दो रोटेशनल वाला और दो जो है ये वाइब्रेशनल वाला, ठीक है। तो ये टी ट्रांसलेशनल वाला, ये रोटेशनल वाला, ये वाइब्रेशनल वाला। देखिए ये ध्यान रखते हैं कि वाइब्रेशन वाला तब तक आप नहीं लेते हैं जब तक वो हायर टेम्परेचर के बारे में बात नहीं करे, नहीं तो बोल देगा क्वेश्चन में कि वाइब्रेशन वाला कंसीडर करिए, जैसा कि इसमें कंसीडर करने के लिए बोला हुआ है, ठीक है। तो इसके पास डिग्री ऑफ फ्रीडम कितने हो गए, सात हो गए एक्चुअली जो है, ठीक है, इस टोटल मिला करके जो है सात डिग्री ऑफ फ्रीडम हो गए, ठीक। अब जो है हम लोग जानकारी के रूप में ये सात डिग्री ऑफ फ्रीडम हो गए, ये पहले तो क्लियर हो गया आपको जो है। अब जो है आपको मालूम है कि एनर्जी जो एसोसिएट रहेंगे, ठीक है, इसी यहीं पे हम लोग थोड़ा कर दे रहे हैं, ठीक है, एनर्जी एसोसिएट जो रहेंगे, क्योंकि दोनों क्वेश्चन एक ही टाइप में आ रहा है इसलिए एनर्जी एसोसिएटेड, ठीक है, विथ ईच मॉलिक्यूल्स, हर एक मॉलिक्यूल के साथ जो है, जो कि डायटोमिक हम लोग का यहाँ केस है, ठीक है, विथ ईच मॉलिक्यूल्स, ठीक है, विथ ईच मॉलिक्यूल्स वो कितने हुआ करेंगे, ठीक है, उसके पास डिग्री ऑफ फ्रीडम कितने रह रहे थे, ठीक है, सेवन, ठीक है, और बाई टू बोले थे ना कि एक डिग्री ऑफ फ्रीडम से एसोसिएटेड वन बाई टू होता है, तो सातों से क्या हो जाएगा, सेवन बाई टू के टी हो जाएगा एक्चुअली, ठीक है। तो ये जो seven by two K T for each molecule है, तो आप इन मॉलिक्यूल के साथ या वन ग्राम मॉलिक्यूल के साथ काम करिएगा तो वन ग्राम मॉलिक्यूल के साथ आप यदि बोलते हैं वन ग्राम मॉलिक्यूल के साथ, इसका मतलब हो रहा है वन ग्राम मॉलिक्यूल का मतलब क्या, वन मोल के साथ। तो वन मोल के साथ मतलब कितने नंबर ऑफ पार्टिकल, तो number of particle Avogadro number N A. तो जो आपका ये एनर्जी रहेंगे, ठीक है, जो ये एनर्जी आपका रहा करेगा फॉर वन ग्राम मॉलिक्यूल, जो एनर्जी रहा करेगा ई जो रहा करेंगे उसको कितना दे दीजिएगा, इससे मल्टीप्लाई कर दीजिएगा इतना पार्टिकल से into seven by two K T. और ये जो एनर्जी रहता है, ये जो टोटल एनर्जी एक्चुअली है वो इंटरनल एनर्जी के फॉर्म में एक्चुअली रहता है, इंटरनल एनर्जी। तो इंटरनल एनर्जी के लिए हम लोग जो एक स्पेशल सिंबल को हम लोग शो करते हैं, ठीक है, इंटरनल एनर्जी के फॉर्म में रहा। तो इंटरनल एनर्जी के लिए हम लोग स्पेशल सिंबल का प्रयोग करते हैं, क्या करते हैं, यू से हम लोग इसको डिनोट करते हैं। तो ये हम लोग का जो है you actually जो है इतना के बराबर लिख सकते हैं, जो कि seven by two N A K T हो सकता है। इसको थोड़ा मिटा ले रहे हैं एक्चुअली, ठीक है, ताकि थोड़ा सा हम लोग को जगह यहाँ पे मिले, हम लोग इसको फिर वापस जो है वहां पे लिख पाएंगे, ठीक है। बाकी इसको नोट कर लिए होंगे, वरना आप पीछे का, अ, रिपीट करके जो आप उसको नोट कर सकते हैं। ये सब समझाने के लिए हम आपको किए थे, थोड़ा जगह चाहिए एक्चुअली एक्सप्लेनेशन के लिए। फर्दर हम इस पूरे टॉपिक को ही क्लियर कर दे रहे हैं हम आपको, जो इससे रिलेटेड आप कोई भी क्वेश्चन उठेगा ना एक्चुअली, ठीक है, तो आप उसको आराम से जो है समझ सकते हैं, ठीक है, उसको बना सकते हैं आप आराम से जो है, ठीक है। तो इस टॉपिक को हम आपको पूरी तरह से क्लियर कर दे रहे हैं। तो ये समझ में आ गया कि इसको, तो इसको भी थोड़ा सा मिटा ले रहे हैं, ठीक है, ये वाला भी टॉपिक को मिटा ले रहे हैं, इसके बारे में बात कर ही चुके हैं, ठीक। तेजी से इसको मिटा ले रहे हैं, आप यदि नोट कर लिए होंगे तो ठीक है, वरना पीछे रिपीट करके जो है आप उसको एक तरह से वापस समझ सकते हैं। इसलिए बोले थे कि आप नोट भी साथ में करते रह सकते हैं, वरना ये तो वीडियो आप इसको रिपीट कर करके भी जो आप उसको नोट कर सकते हैं, बाद में भी कई बार जितना बार चाहिएगा इसको आप देख करके नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग आते हैं टॉपिक के बारे में, जो हम लोग इसके लिए जगह जो बनाए थे, ठीक है। तो अब हम लोग जो है एक ग्राम मॉलिक्यूल के साथ जो है तो एनर्जी जो होगा, एनर्जी, एनर्जी, ठीक है, for one gram molecule, for one gram molecule, ठीक है, वन ग्राम मॉलिक्यूल, थोड़ा लैग कर रहा है एक्चुअली, थोड़ा देर में सही हो जाएगा। वन ग्राम मॉलिक्यूल ये क्या हो जाएंगे, इसको इंटरनल एनर्जी के फॉर्म में जो हम लोग दिए थे तो हम लोग क्या आया, सेवन बाई टू के टी आया। ये ध्यान रखिएगा सेवन बाई टू के टी क्यों लिख रहे हैं एक्चुअली, ठीक है, सेवन बाई टू क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि इसमें ट्रांसलेशनल, रोटेशनल और साथ में वाइब्रेशनल बोल दिया है, नहीं बोला रहेगा तो वाइब्रेशनल नहीं लेंगे, वरना हाई टेम्परेचर भी बोला हुआ रहेगा तब भी वाइब्रेशनल लेते हैं, ठीक है। हाई टेम्परेचर बोले तब, और नहीं तो फिर क्लियर बोला हुआ है कि वाइब्रेशन को भी कंसिडर करिए तब सेवन बाई टू, वरना क्या होता तीन प्लस दो पांच ही रहता, जो कि अगला क्वेश्चन में इस्तेमाल होगा, इसलिए हम इतना ज्यादा इस पर डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है।
अब जो सीवी रहते हैं, ठीक है, जो specific heat at constant volume जो रहा करते हैं, उसको आप क्या दे सकते हैं, उसको आप डी you by T से इसको, D U by D T से इसको दे सकते हैं, ठीक है। तो जिसको यहाँ पे हम लोग फिक्स करके इसका वैल्यू को ले रहे हैं, तो इसको आप you by T के रूप में आप इसको लिख सकते हैं, तो you by T के रूप में इसको लिख सकते हैं। तो यहाँ पर रखिएगा तो क्या हो जाएगा सीवी, ये सेवन बाई टू, ठीक है, सेवन बाई टू। हाँ, इसमें एक जरूर बात था, इसमें हम लोग एन से मल्टीप्लाई किए हुए थे, ठीक है, एन से, ठीक है, इसमें एवोगैड्रो नंबर से ही मल्टीप्लाई किए थे ना, बोले थे ना कि एन ए से इसको मल्टीप्लाई करना है, क्यों? क्योंकि ये तो आपको फॉर ईच मॉलिक्यूल था, तो एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स मतलब एवोगैड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल के साथ तो मल्टीप्लाई कर देंगे, तो एन इंटू के, ये देख रहे हैं ना, एन इंटू के बन जाएगा, तो सेवन बाई टू और ये आर हो जाएगा। चूंकि मिटाए थे तो फिर उसके बाद हम आगे बढ़ गए, इसको लिखना छोड़ दिए थे, seven by two R two. ऐसा क्यों लिख रहे हैं, सिंस आप जो है क्या लिख सकते हैं, एन, अ, जो के हुआ करता है, अभी जस्ट बताए थे कि के जो होता है वो आर बाई क्या होता है, एन, एन ए होता है, ठीक है, आर बाई एन ए। तो आप एन ए इंटू के क्या लिख सकते हैं, आर, तो वही seven by two R T आपका हो जाएगा, क्या, यू, तो यू जो है seven by two R T और डिवाइडेड बाई आप आर कर दीजिएगा तो ये क्या हो जाएंगे, ये आपका सेवन बाई टू आर हो जाएगा, ठीक है। तो ये internal energy associated with one mole हो गए, या वन ग्राम मॉलिक्यूल इसको बोलते हैं, ठीक है, या इसको बोल सकते हैं इतना, अ, वन एवोगैड्रो नंबर ये जो आपको है इतने के साथ एसोसिएटेड एनर्जी, ठीक है। तो सीवी का वैल्यू आपको सेवन बाई टू आर हो गया। सीपी का वैल्यू आप निकाल सकते हैं किस रिलेशन से, आपको मालूम है कि सीपी क्या होता है, सीपी को जो आप लिख सकते हैं सीपी माइनस सीवी होता है ना आर के बराबर, तो सीपी को आप लिख सकते हैं सीवी प्लस आर लिख सकते हैं। तो सीवी आपका वैल्यू कितना है एक्चुअली, सीवी का जो वैल्यू है, सीवी का वैल्यू आप लाए हुए थे सेवन बाई टू आर, ठीक है, आया हुआ था ना, और प्लस ये आर, तो seven by two R plus R कितना हो जा रहा है, ये नाइन बाई टू आर हो गया एक्चुअली, ठीक है, नाइन बाई टू आर। अब जो है गामा का डेफिनेशन लगाइए आप इसमें जो है, तो गामा is equal to क्या होते हैं, सीपी बाई सीवी, ठीक है, सीपी बाई सीवी, ठीक है, सीपी बाई सीवी, ना कि सीवी बाई सीपी लिख दीजिएगा, ठीक है, सीपी बाई सीवी। तो आप इसको रखिएगा तो ये नाइन बाई टू और ये आर और डिवाइडेड बाई ये कितना हो जा रहा है, डिवाइडेड बाई ये सीवी, सीवी है सेवन बाई टू आर, ठीक है। तो आप इसको रखिएगा तो ये कितना आ जाएंगे, ये नाइन बाई सेवन आ जाएगा, और इसको आप लाइएगा सॉल्व करिएगा तो ये वन पॉइंट टू नाइन हो जाएंगे एक्चुअली, ठीक है, वन पॉइंट टू नाइन। तो जो वैल्यू रहा करेंगे, ठीक है, वो वन पॉइंट टू नाइन होंगे। कब, डायटोमिक गैस मॉलिक्यूल के साथ। और बहुत बड़ा ध्यान रखने वाली बात है कि वाइब्रेशनल वाला डिग्री ऑफ फ्रीडम कंसीडर करेंगे तब, या हायर टेम्परेचर पे बातें कर रहा होगा तब, वरना ये दो वाला हम लोग ऐड नहीं करेंगे, जो कि अगला क्वेश्चन में ये जस्ट इस्तेमाल होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन में भी तो उसी तरह का पूछ रहा है, the ratio of two specific heat CP by CV of a diatomic gas, तो क्या आप वन पॉइंट टू नाइन मार दीजिएगा? नहीं, गलत हो जाएगा, ऐसे तो इसमें ऑप्शन भी नहीं दिया हुआ, ठीक है, तो गलत हो जाएगा। उसका वजह है कि जब तक आपको कुछ नहीं बोलता है वाइब्रेशनल वाला या हायर टेम्परेचर वाला, आप degree of freedom associated with diatomic molecules जो लेते हैं वो पांच ही लेते हैं, जिसमें तीन ट्रांसलेशनल और दो रोटेशनल वाला एक्चुअली, ठीक है। तो उसको कंसिडर करके हम लोग अभी काम करेंगे और देखेंगे क्या वैल्यू आता है, ठीक है। इसलिए हम लोग इतना डिस्कशन किए ताकि ये टॉपिक ही आपका क्लियर हो। ये टॉपिक अब आपसे कभी भी पूछेगा तब आप जो है आराम से इस पे जो है काम कर सकते हैं, ठीक है। ये टॉपिक ही आपका पूरी तरह से जो है स्पष्ट हो जाता है, ठीक। थोड़ा मिटा ले रहे हैं एक्चुअली, आप भी नोट कर लीजिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप तुरंत ही इधर उधर कुछ चैट करने लगी या इधर उधर आप कुछ देखने लगी या गाने सुनने लगी या कुछ और करने लगी एक्चुअली, ठीक है। आप इसको अच्छी तरह से देखते रहते हैं और साथ में नोट भी करते रहते हैं, ठीक है। ये कुछ रिमाइंडर एक्चुअली दे रहा है, इसके बारे में हम लोग बाद में ये करेंगे। ये प्लग लगाने के लिए एक्चुअली बोल रहा है, इसको हटाना होगा, ठीक है। आ, अब हम लोग जो है आ रहे हैं जो टॉपिक हम लोग डिस्कस कर रहे थे उसी पे, ठीक है। अब इसके साथ हम लोग देख रहे हैं कि 1.29 नहीं करेंगे, इसके साथ क्या करेंगे, नॉर्मल रूप से सवाल। तो नॉर्मल रूप से सवाल ये बोला हुआ है, तो गामा जो है हम लोग का, जब हम लोग 5 डिग्री ऑफ फ्रीडम के हिसाब से काम करेंगे तो देखिए सीपी बाई सीवी, तो देखिए सीपी जो हम लोग का रहेगा, जो हम लोग क्या लिखेंगे इसमें सीवी पहले देखिए क्लियर कर लीजिए। सीवी जो रहेंगे वो क्या होंगे, फाइव बाई टू आर हो जाएगा। ऐसा क्यों लिख दिए, जैसा अभी फिलहाल में ऊपर में हम लोग काम कर रहे थे तो सेवन डिग्री ऑफ फ्रीडम लिए थे, तो मल्टीप्लाई किए ना इसको तो seven by two R T आया था। तो हम लोग का जो है सीवी कैसे आया, इसको बाई टू से कर दिए डिवाइड तो सेवन बाई टू आर आया। तो सेवन डिग्री ऑफ फ्रीडम लिए थे, दो वाइब्रेशनल वाला भी कंसिडर किए थे, तो अब इसको नहीं करेंगे तो तीन प्लस दो पांच, तो पांच बाई टू आर हो जाएगा। और सीपी का वैल्यू क्या हो जाएगा, five by two R R plus R, five by two R R plus R, तो ये क्या हो जाएंगे, ये सेवन बाई टू आर हो जाएगा, ठीक है, सेवन बाई टू आर, इस बार ये वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप जब डिवाइड करिएगा सेवन बाई टू आर, ठीक है, seven by two R divided by क्या, फाइव बाई टू आर, तो ये कितने आएंगे, ये आपको आएगा सेवन बाई फाइव, जो कि वन पॉइंट फोर होता है। तो ये वन पॉइंट फोर एक्चुअली है। आप इसका यूनिट नहीं बोल सकते, देख रहे हैं ना, ये एक ही चीज का जो है रेशियो है, तो रेशियो का यूनिट थोड़ी ना होता, होता है एक नंबर होता है, एक फैक्टर होता है एक्चुअली, ठीक है, जिसको एडियाबैटिक फैक्टर भी बोलते हैं। वन पॉइंट फोर एक्चुअली आएंगे, तो ये वन पॉइंट फोर ये भी होगा। तो देखिए इस दोनों क्वेश्चंस में यदि वाइब्रेशन बोला हुआ है तो उसका वैल्यू 1.29 आ रहा है, और यदि वाइब्रेशन नहीं बोला हुआ है, हायर टेम्परेचर भी नहीं बोला हुआ है, नॉर्मल रूप से बोला हुआ है, तो 1.4 लेते हैं। अब आपका दिमाग में बोलेगा कुछ नहीं बोला हुआ है तो कुछ नहीं बोला हुआ है तो 1.4 वाला वैल्यू लेके चलेंगे, वाइब्रेशनल वाला लेके नहीं चलेंगे, ठीक है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसलिए इसका पूरा टॉपिक डिस्कस हुआ और आपको क्लियर भी हुआ। इससे एसोसिएटेड अब कोई भी न्यूमेरिकल रहेगा तो इसमें ये सावधानी आपके दिमाग में हमेशा आएगा एक्चुअली, और ध्यान में रखना भी है, वरना गलत कर सकते हैं आप, ठीक है, टॉपिक को। अब नाइन्थ नंबर, यही दो क्वेश्चन है, आप इस दो क्वेश्चन के बाद डिस्कशन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। हम इस बात को ध्यान रखेंगे कि थोड़ा वीडियो जो है शॉर्ट शॉर्ट में रहे ताकि आप अच्छा से कंसंट्रेट होकर के इसको जो है सीख पाइए, ठीक है। तो the kinetic energy per unit volume of a perfect gas, perfect gas बोले या आइडियल गैस बोले, एक ही बात है एक्चुअली, ठीक है, इज इक्वल टू, तो देखिए पहले इसके बारे में हम लोग जानकारी थोड़ा सा दे दे रहे हैं। काइनेटिक एनर्जी जो हुआ करते हैं, काइनेटिक एनर्जी Per unit volume, per unit volume, kinetic energy per unit volume जो रहा करते हैं फॉर परफेक्ट गैस जो रहा करते हैं वो कितना वैल्यू का हुआ करता है, one by two rho C square होता है। आप इसको दिमाग पर रखने के लिए आप कुछ ऐसा दिमाग पर रखिए, वन बाई टू जैसे लिखते हैं ना हाफ एम बी स्क्वायर, ठीक है, तो एम मास और डिवाइडेड बाई वॉल्यूम कर दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, रो बन जाएगा, तो half rho C square actually, ठीक है। तो kinetic energy per unit volume हो गया, या एनर्जी डेंसिटी भी इसको बोलते हैं। अब हम लोग अभी देखे थे क्या, since P is equal to one by three rho C square, ये देखे थे, तो इसको आप kinetic energy per unit volume में आप दे सकते हैं एनर्जी डेंसिटी के फॉर्म में। कैसे दे सकते हैं, इसको आप ऐसे करके लिख सकते हैं ना, two by three into one by two rho C square. ऐसा लिख देने से क्या हो गया कि ये तो वन बाई थ्री ही रह गया, टू टू कट जाएगा ना, और रह गया वन बाई थ्री। लेकिन ऐसा लिखने से आपको जो है आप इसको kinetic energy per unit volume के टर्म में इसको लिख दी, ये वाला जो है इसको हम लोग इंडिकेट यदि सपोज कर लीजिए ईवी से करते हैं, kinetic energy per unit volume EV से, ठीक है, तो ईवी के रूप में आप इसको लिख दिए। तो यहाँ से ईवी हम लोग का क्या हो गया एक्चुअली, ईवी जो हो गया हम लोग का वो थ्री बाई टू, और ये थ्री बाई टू ये क्या हो गए, ये थ्री बाई टू और ये पी, ठीक है, थ्री बाई टू पी, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू पी हो जाएगा, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन ये है आपका जो है for a gas the RMS speed at 800 kelvin is, बोले तो ये क्वेश्चन बहुत पॉपुलर रहता है ये आरएमएस वाला जो है, V RMS directly proportional to the square root of the temperature. तो बोल रहा है कि 800 केल्विन पे, ठीक है, जो आरएमएस स्पीड था वो 200 केल्विन के तुलना में कितना होगा एक्चुअली। तो देखिए 200 पहले 800 था, तो 800 जो है उसको 200 के टर्म में लिखिएगा तो कैसे लिख सकते हैं, 4 इंटू टू हंड्रेड लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, तो 4 इंटू टू हंड्रेड लिख सकते हैं। तो 200 के टर्म में ही आपसे बोल रहा है, तो इसको 2 अंडर रूट 200 टी बोल सकते हैं। तो 200 के तुलना में क्या हो जाएगा, 2 टाइम्स हो जाएगा। तो ऑप्शन क्या है हम लोग का, twice times the value of 200 kelvin. इसमें और भी नीचे ऑप्शन था लेकिन वो एक्चुअली आंसर में नहीं आएंगे आपको जो है, ठीक है, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है, इसमें आपको देख सकते हैं एक्चुअली जो, ठीक है, जस्ट ज्यादा स्क्रॉल हो गया, ठीक है। लास्ट ऑप्शन तीन ही ऑप्शन दिया होता ना, लास्ट भी ऑप्शन थे, लेकिन हम लोग का जो है उधर कहीं ऑप्शन मिल गया, सेम एज एट 200 केल्विन, तो ये तो होगा नहीं, होगा क्या, twice times the value of 200 kelvin, ठीक है। तो इस तरह से आप देखें कि टॉपिक ये कितना इंपॉर्टेंट रहता है वीआरएमएस वाला। तो इसी तरह से हम लोग जो है कंटिन्यू रखेंगे डिस्कशंस को जो है अलग अलग टॉपिक पे, और इसी तरह से आप सीखते रहिए ताकि हम जो मेहनत कर रहे हैं वो काम भी है और लगे कि हाँ मेरा मेहनत जो किया जा रहा है एक्चुअली किसी के काम में आ रहा है, कई लोगों के काम में आ रहा है, ठीक है। तो आप इसको शेयर भी करते रहते हैं ताकि कई लोगों के पास जो है ये जानकारी जो है पहुंचे और कई लोगों को इसका फायदा भी एक्चुअली मिले, ठीक है। और आप भी इसका जो है फायदा उठाते रहते हैं, नोट्स भी बनाते रहते हैं। इससे क्या होगा, हर एक टॉपिक वाइज का आपका नोट्स रह जाएगा। बाकी कभी भी आप देखना चाहिएगा तो आप वीडियो को कभी भी जो है आप यूट्यूब पे जो है देख सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।